देखें, अब हम DFA और NFA थियोरी की शिरुवात कर रहे हैं, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर कुछ notations हैं, उनके बारे में पताना चाहूँगा, जब हम diagramatically DFA और NFA को represent करते हैं, तो वहाँ पर हमें states को और transitions को define करना होता है, तो जो starting state है, उसके यह जो notation है, वो कुछ इस तरह ऐसे है, Q not आपकी start state होई, और आपको यह arrow symbol आपको लगाना पड़ता है, arrow symbol donate करता है कि this is a starting state, और final state जो है, final state के लिए आपको क्या करना पड़ता है, आपको double circles हैं, वो लगाने होते हैं, this represents कि this is a final state, starting state के लिए आपको एक arrow लगाना पड़ेगा और एक transition है, वो आप इस तरह से represent करते हो, let's say, यह आपकी starting state है, और इसके बाद, A पड़ने के बाद, यह कहाँ पे चला गया, Qf, जो कि final state है, तो यह A पड़ने के बाद, कहाँ पे चला गया, Qf पे, which is a final state, यह transition को define कर रहा है, इसी के according, हम यह DFA को एक transition table के form में भी लिख स सकते हैं, और हो सकते हैं, तो हम transition table के form में भी represent कर सकते हैं, तो यहाँ पे, यह इस तरह पे पहला column है, यहाँ पे हम states लिखते हैं, let's say, for example, यह हमारा transition diagram था, इसके corresponding में transition table में entries कर रहा हूं, तो Q0 state थी, और Qf state थी, ठीक है, Q0 आपकी starting state थी, इसलिए मैंने इस तरह से represent किया, और Qf क्योंकि आपकी final state थी, इसलिए मैंने यहाँ पे double circles लगाए, ठीक है, इसके बाद, जो input alphabets थे, ठीक है, let's say for example, input alphabets हमारे पास क्या थे, A और B थे, ठीक है, A और B थे, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा A और B, और इसके बाद, इसके corresponding moves, जो transition है, उनको लिखूंग और Qf पे जा रहा है, that means Q0 A पे, A पढ़ने पे कहां पे जा रहा है, Qf पे जा रहा है, B पे इसका कोई move मैंने यहाँ पे define नहीं किया, let's say मैं यहाँ पे circle में Qf में A और B ऐसे लिख देता हूँ, that means A पढ़ने पे वो वापस Qf पे आ रहा है, और B पढ़ने पे वो वापस Q Qf पे आ रहा है, that means मैं यहाँ पे कहसे रहा है, Qf ए पढ़ने पे कहां पे जा रहा है, Qf पे ही जा रहा है, और B पढ़ने पे कहां पे जा रहा है, Qf पे ही जा रहा है, तो this is, जो definition है, दोनों की same है, this is equivalent to this, but जो representation का तरीका है, वो थोड़ा different है, यह tabular format में हैं, और यह programmatically,